Bilingual Study में आपका मोस्ट welcome है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको Subjective Answer key मिलेगा, Subjective Answer मिलेगा। इससे पहले मैंने ऑब्जेक्टिव का आंसर डाल दिया, आप लोगों का बहुत प्यार मिला। बहुत सारे बच्चे ने कमेंट किया कि सब्जेक्टिव डालिए सर, इसी वजह से मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। पूरा 50 नंबर का सब्जेक्टिव होगा, 50 नंबर आपका ऑब्जेक्टिव होता, 50 नंबर सब्जेक्टिव, तो 50 नंबर सब्जेक्टिव होगा। जो एग्जाम होना है आपका 2 तारीख को, उसी का है, उसी से रिलेटेड वीडियो है। तो चलिए बिना देर किए, अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं, लाइक कर दें कम से कम आप लोग। चलिए, निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दें। प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का, अंकों का होगा, मतलब दो गद्य यहाँ पर दिया हुआ है, उसमें से एक ही बनाना है। तो चलिए, हमने पहले गद्यांश यानी क गद्यांश को चुना है। पहला गद्यांश में कह रहा है कि एक जंगल में पारिजात का एक पेड़ था। पारिजात का कोई मुकाबला नहीं था, उसकी सुंदरता बेजोड़ थी, उसका रंग रूप निराला था। पारिजात को भी अपने गुणों का पूरा पूरा पता था। नीले आसमान में सिर उठाए इस शान से खड़ा रहता मानो पेड़ों का सरताज हो। ठीक है, जब बाहर के दिन आते तो पारिजात अनगिनत नन्हे नन्हे फूलों से लद जाता, लगता मानो किसी ने आकाश से सारे तारे आकाश से तारे तोड़कर पारिजात को की शाखाओं पर टांग दिए हों। नन्हे फूलों से झिलमिलाता पारिजात जब सुगंध भरी पराग जंगल में बिखेरता तो जंगल नंदन वन बन जाता। चुंबक की तरह पारिजात सबको अपनी तरफ खींचता, जिसकी जिसे देखो वही पारिजात की तरफ भागता। सतरंगी शालें ओढ़े चटकीली तितलियां सहेलियों के साथ झुंड का झुंड बनाकर पारिजात का श्रृंगार देखने आती तथा जाते जाते फूलों से खींचकर ढेरों पराग अपने साथ ले जाती। अब यहाँ क्वेश्चन है, ठीक है, जंगल में किसका पेड़ था? तो जंगल में पारिजात का पेड़ था। एक का आंसर मैंने यहीं लिख दिया ताकि आपको आसानी हो एग्जाम में भी इसी तरह से लिखना, लेकिन कॉपी पे लिखना है आप लोग। पारिजात अपने आप को क्या समझता था? पारिजात अपने आप को सरताज समझता था। ठीक है, अगला देखते हैं, पारिजात अनगिनत फूलों से कब लद जाता था? पारिजात नन्हे नन्हे फूलों से बाहर के दिनों में लद जाता था, या अनगिनत फूलों से बाहर के दिनों में लद जाता था। आप इस तरह भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, तितलियां क्या करती थी? तितलियां झुंड का झुंड बनाकर पारिजात का श्रृंगार देखने आती थी और पराग साथ ले जाती थी। इस गद्यांश का उचित शीर्षक दें तो पारिजात का सुंदर पेड़ इस गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। अगला शीर्षक देखिए यहाँ पर ख है, इसको हम बनाएंगे नहीं, आप लोग अगर स्क्रीनशॉट मारना चाहते हैं तो मार लीजिए। ठीक है, इसमें भी 5 क्वेश्चन दिया, हालांकि एक ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में बनाना। अब 2 नंबर क्वेश्चन में भी यही कह रहा है, 2 नंबर क्वेश्चन में भी यहाँ कह रहा है कि एक गद्यांशों को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का प्रत्येक प्रश्न जो है 2 अंकों का होगा। तो यहाँ पर इसके लिए मैंने ख गद्यांश को चुना है। तो यहाँ पर देखिए ख गद्यांश में कह क्या रहा है कि बातचीत करते समय हमें शब्दों के चयन पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सम्मानजनक शब्द व्यक्ति को उदा उदात्त एवं महान बनाते हैं। बातचीत से सुगम एवं प्रभावशाली बनने के लिए सदैव प्रचलित भाषा का ही प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद है, अत्यंत साहित्यिक एवं क्लिष्ट भाषा के प्रयोग से हमें बचना चाहिए। बातचीत में केवल विचारों का ही आदान प्रदान नहीं होता, व्यक्तित्व का भी आदान प्रदान होता है। अतः शिक्षक वर्ग को शब्दों का चयन सोच समझकर करना चाहिए। शिक्षक वास्तव में एक अच्छा अभिनेता होते हैं जो अपने व्यक्तित्व, शैली, बोलचाल और हाव भाव से विद्यार्थियों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते हैं और उन पर अपनी छाप छोड़ते हैं। ठीक है, अब इसका क्वेश्चन है कि बातचीत करते समय हम किसके चयन पर विशेष ध्यान देना चाहिए? बातचीत करते समय, ठीक है, शब्दों के चयन पर विशेष ध्यान देना चाहिए, सम्मानजनक शब्दों के चयन पर विशेष ध्यान देना चाहिए। आप ये भी लिख सकते हैं, बातचीत को सुगम एवं प्रभावशाली बनाने के लिए किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना चाहिए? बातचीत को सुगम एवं प्रभावशाली बनाने के लिए सदैव प्रचलित भाषा का प्रयोग करना चाहिए, जो बोलचाल की भाषा है, प्रचलित भाषा है, जिसको सब लोग समझ सकें। बातचीत में किन का आदान प्रदान होता था? बातचीत में क्या होता है कि विचारों और व्यक्तित्व का आदान प्रदान होता है। कैसी भाषा के प्रयोग से बचना चाहिए? तो साहित्यिक एवं कलिष्ठ भाषा के प्रयोग से बचना चाहिए, मतलब किताबी भाषा नहीं बोलना चाहिए, जो बोलचाल की भाषा है वो बोलना चाहिए, कहना चाह रहा है। लास्ट क्वेश्चन है, इस गद्यांश का विद्यार्थियों के व्यक्तित्व पर कौन अपनी छाप छोड़ते हैं? तो विद्यार्थियों के व्यक्तित्व पर जो है शिक्षक अपने व्यक्तित्व, शैली, बोलचाल और हाव भाव से विद्यार्थियों के व्यक्तित्व पर अपनी छाप छोड़ते हैं। तो ये हो गया आपका 20 नंबर का। अब अगला क्वेश्चन जो है आपका 10 नंबर का है। निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर लगभग दो से 250 शब्दों में निबंध लिखें। ठीक है, उसके साथ साथ दूसरा क्वेश्चन इसमें देखिए आपको दिया क्या है, मित्रता है, समय की महत्ता है, वसंत ऋतु है, दुर्गा पूजा है, देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। तो इसमें मैंने दुर्गा पूजा का चुना, दुर्गा पूजा का आप देख लीजिएगा, लेकिन पहले देखते हैं परीक्षा के बाद सहपाठियों के साथ पर्यटन की अनुमति तथा रुपयों के लिए बड़े भाई को एक पत्र लिखें। ठीक है, ये 5 नंबर का क्वेश्चन है। इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप मैं दे रहा हूँ। तो पहला है दुर्गा पूजा। ठीक है, तो यहाँ पर दुर्गा पूजा के बारे में पूछा गया है। तो भूमिका में हिंदुओं के सभी त्योहारों में दुर्गा पूजा एक विशेष महत्व है, जिसमें शक्ति स्वरूप माँ दुर्गा की उपासना, आराधना एवं पूजा होती है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है। अगला देखिए कह रहा है कब और कैसे मनाया जाता है। यह त्यौहार दीपावली से 20 दिन पहले मनाया जाता है। इसे हम प्रतिवर्ष आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी को मनाते हैं। इसका आगमन प्राय वर्षा के पश्चात तथा सर्दी से पहले होता है। इस पर्व के दौरान देवी दुर्गा की लोगों द्वारा पूरे 9 दिनों तक पूजा की जाती है। त्यौहार के अंत में देवी दुर्गा की मूर्ति को नदी या पानी टैंक में विसर्जित किया जाता है। कुछ लोग पूरे नौ दिनों का उपवास रखते हैं, हालांकि कुछ लोग केवल पहले और आखिरी दिन उपवास करते हैं। हानि, देवी दुर्गा की मूर्ति विसर्जन के दौरान प्रायः कुछ असामाजिक तत्व नशे के हालत में रहते हैं, जिससे अफरा तफरी मच जाती है, जिस कारण कई लोग नदी में डूब जाते हैं। उपसंहार, दुर्गा पूजा वास्तव में शक्ति पाने की इच्छा से की जाती है, जिससे संसार की बुराइयों का नाश हो सके। जिस प्रकार देवी दुर्गा ने सब देवी देवताओं की शक्ति एकत्र करके दुष्ट राक्षस महिषासुर महिषासुर मारा जाता है, मारा था और धर्म को बचाया, तो उसी तरह हम अपनी बुराइयों पर विजय प्राप्त करके मनुष्यता को बढ़ावा दे सकें, यही दुर्गा पूजा का संदेश है। ठीक है, अब देखिए उस जो आपका चार नंबर में लेटर था, तो लेटर में अपने भाई को लिखने के लिए कहा रहा, तो उत्तर संख्या चार का जो है बेली रोड पटना बिहार पाँच मार्च 2015। अब यहाँ पर कोई भी डेट लिख सकते हैं, लेकिन करंट डेट लिखने से बचना चाहिए। प्रिय भाई आदाब, ये अब आदाब लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं। मैं सकुशल हूँ और आपके कुशलता का कामना करता हूँ। मेरा परीक्षा समाप्त हो गया है। मैं सभी विषय के परीक्षा से संतुष्ट हूँ। परीक्षा समाप्ति के बाद मेरे मित्र लोग पर्यटन के लिए राजगीर जाने के लिए बहुत आग्रह कर रहे हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या टेलीग्राम से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। आग्रह कर रहे हैं, अगर आपकी अनुमति हो और कुछ खर्चे के लिए रुपए तो मैं राजगीर का भ्रमण कर आता। ठीक है, आपका प्रिय भाई सुमन कुमार। ये जो है आपका अलग से टिकट लगाने का भी पहले सिस्टम था, अब नहीं लगाया जाता। नाम पता लिख दिया जाता है यहाँ पर, जो जहाँ से भेजा जाता है, जिसके लिए भेजा जाता है। ठीक है, फ्रॉम और टू जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, तो इस तरह से। अब इसके बाद देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित पाँच नंबर क्वेश्चन में क्या है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं पाँच प्रश्नों को उत्तर दें। इसमें मुंशी जी गल फांसी लगाकर क्यों मरना चाहते थे, मतलब दस क्वेश्चन है, पाँच ही बनाना। बुद्ध के समय नालंदा में क्या था, बुच्ची दाई को सबसे ज़्यादा किसकी याद आती और क्यों, कवि केदारनाथ अग्रवाल के मन में आज़ाद हिंदुस्तान की कैसी कल्पना है, रवि की सवारी निकलने के पश्चात प्रकृति उसका स्वागत किस प्रकार करती है, कवि मंझन ने सच्चे प्रेम की क्या कसौटी बताई है, संस्कार गीत किसे कहते हैं। इसका सारा आंसर मैं पांच का आंसर बताऊंगा अभी। समुद्रगुप्त कौन थे, वह किस विद्या वाद्य को बजाने में प्रवीण थे, मगह में किस लोक नृत्य का चलन था, मधुबनी चित्रकला के कितने रूप प्रचलित हैं। छः नंबर क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दें। चार मन पाठ जूट का पैसा क्या हुआ, धरती पर पांव ही नहीं पड़ते, सप्रसंग व्याख्या करें। मेरी परेशानियां और मेरे दुखी ईश्वर का आधार क्यों हो, आज से स्पष्ट करें। तो इन दोनों क्वेश्चन का मतलब पाँच एक छः क्वेश्चन का आंसर मैं भी आपको बता रहा हूँ। तो चलिए यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं पांच प्रश्नों का उत्तर दें। तो इसमें से मैंने उठाया है कवि के मन में आज़ाद हिंदुस्तान की कैसी कल्पना है। ये क्वेश्चन आप आप टेलीग्राम में से भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ देख लीजिए, समझा देते हैं हम कि कवि वर केदारनाथ अग्रवाल आज़ाद हिंदुस्तान को हर दृष्टि से साधन संपन्न के रूप में देखना चाहते हैं। कहीं कहीं पर टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है। कवि चाहता है कि उसका आज़ाद भारत मान सम्मान से युक्त हो, यानी यहाँ की जनता का जीवन मान सम्मान से युक्त हो। गीतों की खेती से भाव यह है कि घर घर में खुशियों का राज हो, हर घर गीतों के स्वर से गुंजायमान हो, पूरा हिंदुस्तान मान सम्मान और उमंग से युक्त हो। ये आपका उसमें से दस में से एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा देखते हैं, रवि की सवारी निकलने के पश्चात प्रकृति उसका स्वागत किस प्रकार से करती है। महाकवि बच्चन ने, मतलब हरि राय हरिवंश राय बच्चन ने अपनी कविता में प्रकृति चित्रण का अनोखा स्वरूप गढ़ा है। जब रवि की, की सवारी निकल रही है, उसका जीवन चित्रण करते हुए कवि कहता है कि नए किरणों के रथ पर सूर्य सवारी सवारी कर आ रहा है। कलियों एवं फूलों से राह सजा हुआ और सुवासित है। बादल स्वर्ण वस्त्रों में सुसज्जित है, यहाँ सुसज्जित कर लीजिए, होकर अनुचर बने हुए हैं। बंदी और चा, बंदी और चारण के रूप में पक्षीगण यानी पक्षी लोग कृति गायन यानी वंदना कर रहे हैं, अभ्यर्थना कर रहे हैं। तो ये आपका हो गया दूसरा। दस में से पाँच ही बनाना आपको पता है। मधुबनी चित्रकला के कितने रूप प्रचलित हैं? तो मधुबनी चित्रकला के तीन प्रमुख रूप प्रचलित हैं, भूमि आकल्पन, भित्ति चित्रण और पेंट चित्रण। अगला देखते हैं चौथा नंबर इसमें से, मगह में किस लोक नृत्य का प्रचलन था, एक संक्षिप्त परिचय दीजिए। मगह क्षेत्र में क्षेत्र के गया जिले में नाचने गाने वाले एक पेशेवर जाति हुआ करती थी। उस जाति की स्त्रियां विवाह आदि मांगलिक मौके पर बुलाई जाती थी और वे खेलाडीन का नाच प्रस्तुत कर भरपूर पुरस्कार पाती थी। दस पंद्रह के पंक्तिबद्ध समूह में वे नाचती हुई गालियां भी गाती थी। वह वह नृत्य नवादा जिले के रजौली ग्राम में विकसित हुआ था। खलाडीने अपने नाच में विभिन्न बा, बाजाओं का भी प्रयोग करती थी। यह हो गया चौथा। पांचवा में समुद्रगुप्त कौन थे, वो किस वाद्य को बजाने में प्रवीण थे? तो समुद्रगुप्त तत्कालीन भारत के गुप्त वंश के सम्राट थे, जो एक कुशल शासक, अद्वितीय वीर, बुद्धिचारियों में प्रवीण, दयालुता व कठोरता के साथ तेजस्वी व्यक्ति से युक्त थे। वे संगीतज्ञ संगीतज्ञ संगीत के, के भी अच्छे जानकार थे, संगीतज्ञ के भी अच्छे जानकार थे। समुद्रगुप्त वीणा वादन में इतने निपुण थे। किस वादन में? वीणा। कह रहे कि कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो वीणा बजाते थे। इतने निपुण और प्रवीण थे कि विशेषज्ञ उन्हें संगीत मार्तंड कहा करते थे। <clears throat> ये हो गया आपका पांच क्वेश्चन दस में से। आप जो लास्ट क्वेश्चन था छः नंबर का, जिनमें से एक क्वेश्चन बनाने को आपको कहा गया है, उसमें से मैंने ख को चुना है। मेरी परेशानियां और मेरे दुखी ईश्वर का आधार क्यों हो, आज स्पष्ट करें। मेरा ईश्वर काव्य पाठ से उपरोक्त पंक्तियां ली गई। इस कविता के रचयिता लीलाधर जगूड़ी आधुनिक युग के चर्चित कवि हैं। कवि मानव जीवन में परेशानियां एवं दुख में मूल कारण को खोज रहा है। वह इसके लिए ईश्वर को क्यों आधार माना जाए, इस प्रकार की धारणा को प्रकट करता है।
अगला देखते हैं, आम आदमी चेतना शून्य होता, उसे आत्मज्ञान या युग बोध का ज्ञान नहीं होता, इसलिए वो परेशानियों एवं दुख के कारण के लिए ईश्वर की नाराजगी को मानता है, जबकि कवि उसे नकारता है। वह ईश्वर की सत्ता को चुनौती देता है, वह ईश्वर को इन बातों के लिए मूल कारण नहीं मानता है। ईश्वर पर सब कुछ छोड़कर भाग्य भरोसे बैठकर रहने से जीवन के दुख और परेशानियों का अंत नहीं होने वाला है। कवि सामाजिक व्यवस्था की खामियों पर भी सूक्ष्म भाव प्रकट करता, उसके अनुसार समाज में भी ईश्वर या देवता के रूप में एक ऐसा प्रभुत्व वर्ग है जो अपने काले कारनामों द्वारा आम आदमी को दुखी और परेशानियों में डाल देते हैं। इस प्रकार कवि अत्याधुनिक युग में बदलती सामाजिक व्यवस्था एवं मानव मूल्यों के गिरती स्तर पर चिंतित है। तो इस प्रकार से आपका जो, या आप स्क्रीनशॉट भी मार सकते हैं, इस प्रकार से आपका 50 नंबर का Subjective Answer बेहतरीन पीडीएफ के साथ आपको उपलब्ध हो रहा है। तो कम से कम आप लोग क्या कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, चैनल में नए हैं तो उसके साथ साथ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको संस्कृत का वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, बहुत कम लोग जो है आपको लाइक करते हैं। तो संस्कृत का भी इसी तरह आपको चाहिए सब्जेक्टिव का और ऑब्जेक्टिव का आंसर, तो आप इसके लिए कमेंट ज़रूर करके बताएं। ठीक है, Telegram का लिंक दिया हुआ, ये वाला पीडीएफ आपको वहाँ पूरा मिल जाएगा। उसके साथ साथ जो लेटर लिखा हुआ है उसका भी मिल जाएगा और दुर्गा पूजा पे लिखा हुआ वो भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।